सो, आज है डे सिक्स और ब्रह्मचर्य एंड Nofap का एक बहुत अच्छा मुझे फ़ायदा दिखता है कि जैसे जैसे डे बढ़ते हैं हमारी एनर्जी लेवल भी बढ़ता चला जाता है। वैसे तो मैंने रिलैप्स नहीं किया था लेकिन ब्रह्मचर्य के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मेरा रिलैप्स था क्योंकि एक वीक के लिए मैं उस कुएँ में पॉर्न वाले कुएँ में दोबारा गया था जिससे मैं उस एनर्जी को फील कर सकूँ जिस पर वो लोग होते हैं जो उन चीज़ों में खोए हुए हैं। एंड यही तो कारण था मैंने फ़र्स्ट डे वाली वीडियो में मैंने भी बोला था कि एनर्जी लो है बिना रिलैप्स के क्योंकि फ्रस्ट्रेशन हो रहा था ना भाई कुछ अच्छा लग ही नहीं रहा था क्योंकि एकदम से पॉर्न पे ब्रेक लगा दिया था है ना? तो इसीलिए उस दिन मेरा एनर्जी लो था। बट जैसे जैसे अब डेज़ बढ़ेंगे थर्टी डेज़ तक आते आते हमारी एनर्जी एकदम अपर होगी भाई बिल्कुल। तो आज हेलो हेलो तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Nofap एंड ब्रह्मचर्य में डिफरेंस क्या है। आप किसी भी यूट्यूब वीडियो पर जाके देख लो, ज़्यादातर जो लोग वेस्टर्न कल्चर से प्रभावित हैं वो आपको Nofap की बहुत तारीफ करते हुए दिखेंगे एंड जो लोग हिंदुइज्म से प्रभावित हैं वो लोग आपको ब्रह्मचर्य की तारीफ करते हुए दिखाई देंगे। लेकिन मैं आपको कहता हूँ आप वो करो ना जिसमें आपका फ़ायदा है है ना। ज़्यादातर यूट्यूब पर जो लोग ब्रह्मचर्य आपको सिखा रहे हैं वो सेम टू सेम डिट्टो वही लैंग्वेज बोलते हैं जो किताबों में लिखी हुई है। अब आपने तो शायद वो किताबें नहीं पढ़ी होंगी बट मैंने पढ़ी है तो मुझे पता है उनका एक एक वर्ड पूरा स्क्रिप्टेड होता है उन किताबों से। तो फिर उन्होंने क्या सिखाया आपको? मैं आपको वो सब कुछ नहीं सिखा रहा हूँ जो किताबों में लिखा है, क्योंकि वो किताबें पता है कब लिखी गई थी, उस टाइम पे वो डिस्ट्रैक्शन हुआ ही नहीं करते थे जो आजकल है। ना पॉर्न था ना मोबाइल फ़ोन था, कुछ भी नहीं था। फिर वो बातें आज वैसे ही उनमें से फॉलो हो सकती हैं कुछ बातें, लेकिन सारी की सारी बातें वैसे ही फॉलो हो जाएँगी ये तो संभव नहीं है। तो आज की परिस्थितियों के हिसाब से थोड़ा जो हमने फील किया, जो हमारी सेंसिटिविटी शक्ति इतनी है कि जो लोग फील करते हैं वो आपको सिखा सकते हैं। अब जो फील ही नहीं कर रहे हैं वो तो भाई कॉपी करके ही सिखा पाएंगे ना। मैं यहाँ किसी को कुछ कह नहीं रहा हूँ, बस मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि जो किताबें से ज्ञान आपको मिल रहा है उससे अच्छा आप किताबें पढ़ लो, क्योंकि कुछ लोग आपको बोलेंगे ब्रह्मचर्य को फॉलो करते जाओ क्योंकि उन्होंने सिर्फ किताबों को पढ़ा है। कुछ लोग आपको बोलेंगे Nofap को फॉलो करो क्योंकि वो सिर्फ तीस दिन साठ दिन वाले होते हैं, उससे ज़्यादा वो कंट्रोल भी नहीं कर सकते। ठीक है, मैं आपको पता है क्या बोलूँगा, मैं आपको बोलूँगा कि पहले तो मैं आपको बताता हूँ डिफरेंस क्या होता है Nofap एंड ब्रह्मचर्य में, उसके बाद हम कंक्लूजन पे आएंगे। ठीक है, तो देखो Nofap क्या है, फर्स्ट क्लास का स्टूडेंट है, ब्रह्मचर्य क्या है, एक ग्रेजुएट स्टूडेंट है। अब अगर देखा जाए तो दो ऑप्शन है आपके पास, एक तो फर्स्ट क्लास का स्टूडेंट बनना, एक ग्रेजुएट स्टूडेंट बनना। आप कौन सा प्रेफर करोगे? ग्रेजुएट स्टूडेंट बनना। आपने गलती कर दी सर, दिखने में और सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन ग्रेजुएट होने के लिए फर्स्ट क्लास भी तो पढ़ना पड़ेगा ना सर। फर्स्ट क्लास से होते हुए तो जाओगे। तो ब्रह्मचर्य से Nofap इंफीरियर ज़रूर है, बट वो बुरा नहीं है, क्योंकि ब्रह्मचर्य की शुरुआत ही Nofap से ही होती है। जिनसे ब्रह्मचर्य का पालन नहीं हो रहा है वो क्या करें, वो Nofap करो ना यार। और मैं कह रहा हूँ किसी से ब्रह्मचर्य का पालन नहीं होता शुरुआत में, मुझसे भी नहीं हुआ था, तो Nofap का पालन करो ना आप। कहते हैं ना बिना मामा के तो काने मामा अच्छे होते हैं।
तो Nofap काने मामा बना लो अपना, ठीक है। देखो होता क्या है, Nofap क्या है, ये आपके बॉडी वाले जो मूवमेंट्स होते हैं ना, उनको कंट्रोल करने की बात करता है। ये आपके थॉट्स को कंट्रोल करने की बात नहीं करता। ब्रह्मचर्य में थॉट्स को भी कंट्रोल करना पड़ता है। अब अगर आपके बॉडी मूवमेंट्स ही आदत में बन चुके हैं, आपके थॉट्स आप कुछ भी कर रहे हो लेकिन बॉडी मूवमेंट्स आपके अपने आप आदत बन चुके हैं, तो फिर भाई आप तो उस तरफ जाओगे ही। मैंने ज़्यादातर देखा है जिनने फील की होगी ये चीज़, वो कनेक्ट कर पाएंगे कि बेशक थॉट्स से ही हमारी बॉडी मूव करती है, बट यहाँ इस केस में हमारी बॉडी मूव करने लगती है अपने आप, क्योंकि एक हैबिट बन चुकी होती है। एडिक्शन जब हो जाता है ना किसी चीज़ का, तो थॉट आए ना आए, वो टाइम होते ही आप अपने आप को जैसे अकेला पाओगे, रात हो गई, बारह एक बज गए, वो टाइम होते ही आपकी बॉडी मूवमेंट शुरू हो जाते हैं। थॉट्स नहीं आए, मूड भी नहीं है आपका, बट बॉडी मूवमेंट शुरू हो गए। तो Nofap आपके बॉडी मूवमेंट्स को रोकने की बात करता है। अब हमने Nofap की डेफिनेशन को तो समझ लिया, बट ब्रह्मचर्य की भी तो कोई डेफिनेशन होगी ना यार। तो ब्रह्मचर्य की डेफिनेशन भी बताऊंगा, उसका शाब्दिक अर्थ भी बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, हमारे जो हिंदुइज्म है ना, उसमें ब्रह्म जो चीज़ है ना, ये सबसे सुपीरियर फोर्स को दर्शाता है। जैसे देवों के देव महादेव, विष्णु, उनके भी देव, मतलब उनसे भी बड़े ब्रह्मदेव। तो ब्रह्म यानी कि सबसे बड़े देव, तो जो सबसे सुपीरियर फोर्स है उसको दर्शाया जाता है ब्रह्म के नाम से। जैसे पृथ्वी बहुत बड़ी है, पृथ्वी से भी बड़ा सूर्य है, सूर्य से भी बड़ी ये मतलब गैलेक्सी, गैलेक्सी से भी बड़ा, मतलब बहुत सारी चीज़ें मिला के बड़े बड़े स्टार, उनसे सबसे बड़ा क्या है, ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड। तो जो सबसे सुपीरियर फोर्स होता है ना, उसको ब्रह्म नाम दिया जाता है। ऐसे जीवन जीने के कई सारे आचरण हैं। गृहस्थ है एक तरीका, एक तरीका है ब्रह्म आचरण। ब्रह्म आचरण जैसे दिनचर्या होती है, दिनचर्या का मतलब क्या है, आज आपने दिन भर में किन किन आचरणों को फॉलो किया, कैसा आपका आचरण रहा। तो वो जो दिनचर्या होती है ना ब्रह्म आचरण वाली, उसी को ब्रह्मचर्य कहते हैं। ये तो हो गया शाब्दिक अर्थ, ठीक है, और भी कई सारे अर्थ निकलते हैं इसमें से, लेकिन जो सबसे ज़्यादा लॉजिकल है वो यही है। इससे ज़्यादा लॉजिकल आपको कोई अर्थ बता नहीं पाएगा इसका। ये सबसे ज़्यादा लॉजिकल टर्म है, आपको समझ में भी आया होगा। अब डेफिनेशन क्या होती है ब्रह्मचर्य की? डेफिनेशन ये मैं बुक से बताऊंगा, ये मैं बुक से जैसी की जैसी एज it is आपको सुना देता हूं। मन वचन व कर्म से दोनों ही अवस्थाओं में जागृत एवं निद्रित सर्वथा मैथुन का त्याग करना।
मन वचन व कर्म यानी कि आपके थॉट्स, आपके एक्शन यानी बॉडीली मूवमेंट्स और आपके वचन जो आप बोल रहे हो, उनसे दोनों ही अवस्था यानी कि निद्रित अवस्था, जागृत अवस्था, दोनों ही अवस्थाओं में मैथुन का सर्वथा त्याग करना, ये होता है ब्रह्मचर्य। अब आप कहोगे तो जब हम निद्रित अवस्था में नाइट फॉल हो जाता है तो यानी कि ब्रह्मचर्य खंडित हो जाता है। आप बड़े बड़े ऋषि मुनियों से पूछ लेना सर, वो भी आपको घुमा देंगे। कोई कहेगा कि हाँ हो जाता है, कोई कहेगा नहीं होता है, कोई गोल मटोल कर देगा हाँ वो तो जाता है, नहीं भी होता है, नहीं भी होता है, वो तो जाता है। इस तरीके से मैं आपको सच बताऊं, नाइटफॉल के दो तरीके होते हैं, किसी भी किताब में आपको नहीं मिलेगा। एक होता है ब्लैक नाइटफॉल और एक होता है जिसे आप स्वप्न दोष कहते हो। जब स्वप्न में आप किसी अपोजिट जेंडर के व्यक्ति के साथ किसी भी प्रकार का संबंध बनाते हैं, उसके बाद आपकी एकदम नींद खुलती है और आपको पता चलता है कि आपको नाइटफॉल हुआ है। ये होता है मेन स्वप्न दोष। अगर ये आपको हुआ है तो आपका ब्रह्मचर्य खंडित हो गया है। ये बात आपको कोई नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूँ। दूसरा होता है ब्लैक नाइटफॉल। आपको स्वप्न में कुछ भी नहीं दिखा, आपकी नींद भी खराब नहीं हुई, पूरी अच्छी भरपूर नींद ली, बस सुबह पता चला कि ज़्यादा पानी पीने की वजह से, पेट खराब होने की वजह से या फिर दबाव की वजह से आपको नाइटफॉल हो गया। कोई स्वप्न नहीं आया, स्क्रीन पूरी ब्लैक थी, ऐसा भी नहीं कि आप भूल गए हो, कोई स्वप्न नहीं आया आपको। ये ब्लैक नाइटफॉल अगर ये हुआ है तो आपका ब्रह्मचर्य खंडित नहीं हुआ है पूर्ण तरीके से। जो लोग इस ये जो ब्लैक नाइट फॉल को भी कंट्रोल कर लेते हैं ना, साल साल दो दो साल भरो, उनको कहते हैं ब्रह्मचारी। तब तक तो आप ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे होते हो, सीख रहे होते हो उसे, अभी आप ब्रह्मचारी बने नहीं होते हो। पक्का ब्रह्मचारी वो होता है जो ब्लैक नाइट फॉल को भी जीत लेता है, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं कैसे बता रहा हूँ, ब्लैक नाइट फॉल तक पहुँच चुका हूँ, धीमे धीमे कोशिश है उसको भी जीतेंगे हम। तो मैं यार किताबी ज्ञान इसलिए नहीं देता क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वो पुराना ज्ञान आपके ऊपर वैसा का वैसा थोप दिया जाए। नई बातें करेंगे नए सिरे से। आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, बाय बाय।